करो भाई शुरू, पता नहीं लेक्चर नंबर कौन सा है, चलें खैर है। आवाज़ आ रही है भाई? तस्वीर तो आ रही होगी। अच्छा क्वेश्चन नंबर इक्कीस। अच्छा इसमें बस एक एडजस्टमेंट थी जो किसका पेबल टू गवर्नमेंट मैच कर गया था, हाथ खड़ा करें। पेबल टू गवर्नमेंट मैच कर गया था enter well done question number इक्कीस, इसमें ये देखें गुड्स हमने सप्लाई की हैं, सेल में शामिल है ऐसी सेल जो हमने सप्लाई की है against which advance had been received in June. Sale में ऐसी सेल शामिल है जिसका एडवांस जून में आ गया था। भाई अगर एडवांस जून में आया था तो हम तो खड़े हैं अगस्त में, वो तो एडवांस जून में आया था, हम खड़े हैं अगस्त के अंदर। तो बोलें जी अगर एडवांस जून में आया था तो अब क्यों सेल में डाला होगा हमने, डिलीवर हुई होंगी। सोचें जरा, एडवांस आया किसी, सर आसिफ ने होंडा को पैसे दे दिए जून में, भाईजान गाड़ी दो, होंडा ने अगस्त में सेल रिकॉर्ड कर दी। क्या वजह बनी होगी होंडा ने अगस्त में सेल रिकॉर्ड कर दी? डिलीवरी होगी होगी ना। तो अब बताएं जी, what could be the possible reason हमारे सेल में डालने की? सेल इंक्लूड सेल, सेल में डालने की वजह क्या होगी? अच्छा सेल रिकॉर्ड कब होनी चाहिए? जब डिलीवर होती है। <coughs> और डली भी अगस्त की सेल में हुई है, कुछ करने की जरूरत है? सोल्यूशन में इग्नोर ही किया हुआ था ना ये पॉइंट। हाँ सही है, डन। ये कितने लोगों का सही हो गया था घर में ही ये वाला पॉइंट भी। ओके अच्छा जी यार ये एक दो लाइनें हैं चैप्टर तेईस के स्टार्ट में। हाँ जी, हाँ जी, हाँ इलेक्ट्रिसिटी की बिल नॉर्मल क्लास में किया था, वर्किंग वन में डाल दिया ना इलेक्ट्रिसिटी का इनपुट, मशीन का वर्किंग वन में बॉटम में चला जाता है, इलेक्ट्रिसिटी का टॉप पे आ जाता है। अच्छा यार निल रिटर्न क्या होती है? ये तो पढ़ा था वैसे एक दफा, चैप्टर तेईस का पहला सफा। Nil return is return indicated है no sales tax is payable by registered person. Chapter तेईस का पहला सफा। निल रिटर्न का मतलब है इस महीने आपने कोई ना सेल किया ना परचेज किया तो निल रिटर्न जमा करवा दें। भाई भी आ गए आप तो माशाल्लाह, आगे पढ़ते हैं फिर हम। अच्छा चैप्टर बाईस में आए, आ जाए भाई, आ जाए, मेहरबानी होगी आपकी, आपका एहसान आपके घर वाले आप याद रखेंगे। तो अम्मी अब्बू की फिक्र कर लिया करें, मोबाइल छोड़ दें, पढ़ाई करें। बड़ी मेहनत से पाल पोस के आपको बड़ा किया, एक वक्त ये था आपको तो चलना भी नहीं। अच्छा पेज नंबर फोर फोर्टी टू, और फिर जब आपको दुनिया की हवा लगी तो ऐसे उसमें गुम हो गया कि याद नहीं आता, पढ़ना भी है। कल मैं सवा चार बजे बैठा था पढ़ने, जाहिर बात है टीचर को भी पढ़ना पड़ता है, और कोई रात सवा बारह हो गए थे, पता नहीं चला। तो सात आठ घंटे बंदा आराम से दे सकता है घर में, तो हिम्मत और जज्बा होना चाहिए। अच्छा भाई ये ये रह गया ना बस मेरे ख्याल से पूरे चैप्टर में, पेज फोर फोर्टी टू पे, और बोल दें यस बोल रहे हैं अब सोचे बगैर। अच्छा यार ये एक रिडुंडेंट सी चीज़ है, अपेरेंटली इस वक्त लॉ में नहीं होनी चाहिए, लेकिन लॉ मेकर कई दफ़ा लॉ बना जाता है और उसमें इनकन्सिस्टेंसी छोड़ जाता है जो कि अगले साल फिर क्लियर कर देता है। तो कई दफ़ा लॉ में चेंज आती है, उस चेंज की वजह से कुछ चीज़ों वो को सही करना भूल जाता है, तो इसलिए ये एक थोड़ी सी लॉजिकल सी बात लगेगी, लेकिन थ्योरी की हद तक ना मजबूरन इसको क्रैम कर लें आप। भाई हमारा असूल वही है, सेल का रिकॉर्ड होनी है जब चीज़ें डिलीवर हों, सेल का रिकॉर्ड होनी है जब चीज़ें डिलीवर हों। अच्छा, अब ये मैं कह रहा हूँ ये लॉ में गलती है, ये गलती है, ये कॉन्सेप्ट आपका न्यूमेरिकल वाला खराब कर सकती है, इसलिए न्यूमेरिकल वाला कॉन्सेप्ट वही है जो आज के न्यूमेरिकल में रिवाइज कराया। सेल का रिकॉर्ड होनी है, चीज़ें डिलीवर हो। कहते हैं अगर पार्ट पेमेंट हो रही हो, ये लॉ में गलती रहेगी भी है, अगर पार्ट पेमेंट हो रही हो किसी सेल की मद में तो इसको आप रिकॉर्ड करो, it shall be recorded, इसको रिकॉर्ड करो उस महीने के रिटर्न में जिस महीने वो पार्ट पेमेंट आए। मिसाल के तौर पे आपका दस हजार रुपया इधर आया, रिसीव हुआ, फिर बीस हजार इधर रिसीव हुआ, फिर आपने इधर चीजें डिलीवर की, तो सेल का रिकॉर्ड होनी है जनवरी में, फरवरी में, मार्च में, लेकिन बोंगी सी मार रहा है इस वक्त लॉ में ये गलती है। अगर पार्ट पेमेंट हो तो सेल किसी महीने में तब रिकॉर्ड करो in the return for that tax month, यानी for a sale if any part payment is received for a sale in a tax month, it shall be recorded in the return for that tax month in which payment is received. In which payment, हालांकि ये लॉ गलत है, मैंने आपको बता दिया, in which payment is received, याद करने के लिए ये बात समझनी पड़ेगी, लेकिन उल्टी सी बात है। तो अगर पार्ट पेमेंट हो तो सेल कब बुक करें, जब डिलीवर हो चीजें या जब पैसे आए? जब पैसे आए, अजीब सी बात है। ओके ओके, आगे जी पॉइंट बी दोबारा पढ़ लें इसको, तो क्यों रटा तो मारना है, तो रटा मारने के लिए कुछ ना कुछ लॉजिक होनी चाहिए। If any payment is received for a sale in a month, if any part payment is received for a sale in a month, it shall be recorded in a return in which the payment is received. Done. तो कह रहे हैं इसको कब सेल में डालें, जैसे जैसे पैसे आए, तो इधर भी सेल में डालेंगे, इधर भी सेल में डालेंगे, इधर सेल में नहीं डालेंगे। अगला पॉइंट पढ़ें जी, ये नोट कर लिया आपने, नीचे नोट कर लें
पार्ट में डालेंगे जो बाकी पार्ट में डालेंगे।
यार। ये पार्ट पेमेंट जैसे जैसे आती जाएगी वैसे वैसे सेल में डालते जाएं। ये गलत बात है, न्यूमेरिकल्स में कभी अप्लाई नहीं करनी। न्यूमेरिकल्स के लिए वही रूल है कि चीज सेल का रिकॉर्ड होनी है जब चीजें डिलीवर हों, बस। अच्छा जी आगे, ये जी जनवरी का महीना है, ये फरवरी का महीना है, चीजें डिलीवर हुई तो एग्जेम्प्ट थी, लेकिन जब कैश आया तो टैक्सेबल थी। मिसाल के तौर पे जनवरी के महीने में हुकूमत ने कहा था होली कुरान एग्जेम्प्ट है, दुकानदार ने होली कुरान बेच दिया, एग्जेम्प्ट था।
फरवरी में ग्राहक ने कहा यार पैसे ले लो, वो उधार पे मैंने तुम्हें पता है कुरान खरीदा था। तो दुकानदार ने कहा यार अब तो टैक्सेबल हो गया हुआ है, सॉरी, अब तो हुकूमत ने कह दिया हुआ है होली कुरान पे टैक्स लगता है। पिछले साल तक ये पिछले महीने तक एग्जाम था, इस साल तो टैक्सेबल है, इस महीने, इस महीने टैक्सेबल है। तो दुकानदार ने उससे पैसे मांगे, टैक्स मांगा। तो अब लॉ मेकर कह रहे हैं टैक्स कब लगेगा? कहते हैं टैक्स तब लगेगा जब एग्जेम्पशन विड्रॉ होगी। अगेन ये हमारे बेसिक रूल से हट रहा है, डिलीवरी से हट रहा है, तो इसलिए मैंने कहा था ये दोनों बातें गलत हैं इस वक्त लॉ में। लेकिन इस वक्त लॉ में ये असल में पुराना लॉ है, पुराने लॉ में कुछ बातें थी इस किस्म की। अब पढ़ लें, अगर कोई चीज एग्जेम्प्ट है तो उस पर उसे रिटर्न में कब डालो, जब वो एग्जेम्प्ट है या जब उस पर एग्जेम्पशन विड्रॉ हो गई। कोई चीज अगर एग्जेम्प्ट है, अच्छा असल में अगर इधर ही कुरान बेच देते, इधर ही पैसे आ जाते, फिर तो मसला ही ना होता ना, फिर तो मसला ही ना होता। कोई मसला तो पड़ सकता है जब बेचा हो आपने एग्जेम्पशन के पीरियड में और पैसे आ जाएं जब चीजें टैक्सेबल हुई, तो इस किस्म का मसला पड़ सकता है। तो उसके लिए उसने क्या किया, in respect of exempt sale, देखें in respect, in respect of जहां भी आ जाया करें ना, उसे एफ ओ आर फॉर कर लिया करें, आसान हो जाता है। इन रिस्पेक्ट ऑफ पूरी किताब में जहां भी आए उसे एफ ओ आर फॉर कर दें पेपर में। फॉर एग्जेम्प्ट सेल, बोले बोले जी, for exempt sale it shall be accounted for in the return of a month. Accounted for जहां आए उसको अपने समझने के लिए रिकॉर्डेड लिख लें शक, लेकिन अकाउंटेड फॉर बेहतर है पेपर में लिखाइएगा, पेपर में इसको ना काटिएगा। For exempt sale it shall be recorded in the return for the month in which the exemption is. कब सेल में डालें जब एग्जेम्पशन, एग्जेम्पशन थी कब और विड्रॉ कब हुई? फरवरी। अब इनको जरा थ्योरी कहता है, ये अगर टाइम ऑफ सप्लाई की डेफिनेशन आ गई ना पांच सात नंबर की खाली, तो फिर ये दो पॉइंट्स लिख के आने पड़ेंगे आपको। ये कॉन्सेप्ट शायद मैं इसको गलत ना कहूं, बी शायद, शायद पेपर में न्यूमेरिकली आपको टेस्ट हो जाए, बी में चांस है कि न्यूमेरिकली भी टेस्ट हो सकता है। तो इसलिए अगर कोई चीज बोले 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 जल्दी बोले, जनवरी में एग्जेम्प्ट थी, हमने बेच दी लेकिन उसके पैसे नहीं आए थे, तो टैक्स कब लगेगा? व्हेन एग्जेम्पशन इज अवेलेबल या when exemption is withdrawn? When exemption is withdrawn. Okay चलिए जी नेक्स्ट। ठीक है यार, चैप्टर पंद्रह में आए। कल हम रिटर्न, अच्छा एंड पे चैप्टर के याद कराइएगा, फिर एंड पे रिवीजन कर लेंगे क्लास के, जो चैप्टर पंद्रह में कल पढ़े। चैप्टर पंद्रह आसान है भाई, साथ साथ याद करें, बड़ा ईजी है चीजें, जब साथ साथ जिसने याद नहीं करेंगे उसमें मसला होगा। अच्छा थोड़ा सा और वेट कर लें, पेज थ्री टेन पे आ जाएं, थोड़ा और वेट कर लें, स्टूडेंट्स को आने दें, ये किसान सी बात पढ़ लें। बिजनेस बैंक अकाउंट मेरे को समझ ना आई तो मुझे बता दीजिएगा। बिजनेस बैंक अकाउंट किसका होता है? बिजनेसमैन का। किसको बताना है इसने? टैक्स, एफ बी आर वालों को मेरा बिजनेस बैंक अकाउंट है। और अगर बिजनेस बैंक अकाउंट ना बताया तो कोई ना कोई सजा मिलेगी। और बिजनेस बैंक अकाउंट जो है वो क्या कहते हैं, अगर आपने चेंज किया तो कोई सर्टिफिकेट दोबारा जमा करवा दें, यार बता दें कि मैंने बिजनेस बैंक अकाउंट चेंज कर लिया। ये सारी बातें लिखी हुई हैं। Every tax payer shall declare, declare का मतलब होता है, बार बार आता है डिक्लेयर, बताएगा। Every tax payer shall declare to commissioner the bank account utilized by tax payer for business transaction. Business bank account shall be declared through original और मॉडिफाइड। क्या मतलब ओरिजिनल और मॉडिफाइड फॉर्म?
चेंज भी तो कर सकते हैं बाद में बिजनेस बैंक अकाउंट। तो ओरिजिनल अगर कोई बैंक पहली दफा आपने बैंक अकाउंट खुलवाया वो भी बता दें उन्हें, और बाद में अगर खुलवाया तो वो भी बता दें। अच्छा, ये सेक्शन इस साल आया है एक सौ चौदह है, पहले नहीं था लॉ में। बिजनेस बैंक अकाउंट क्या होता है? Means bank account utilized by tax payer for business transactions. और किसको डिक्लेयर किया हुआ है आपने? कमिश्नर को, थ्रू ओरिजिनल सर्टिफिकेट और modified. Only businesses that is sole proprietor, that is AOP and that is are required to declare to board. इन्होंने बोर्ड को बताना है, लेकिन कैसे बताना है? कमिश्नर को बताना है। हाँ ठीक है, कमिश्नर को लिखा हुआ है, बोर्ड को लिखा हुआ है, ये तो समझने के लिए बस लिख रहा हूँ। Declare to board through FBR e portal. आपने किसके जरिए बताना है उनको? कोई सफा लेके नहीं जाना। ये जो फॉर्म है ना, फॉर्म, ओरिजिनल फॉर्म आप जमा करवा दें एफबीआर के ई पोर्टल के ऊपर, इलेक्ट्रॉनिक पोर्टल के ऊपर, और अगर बाद में चेंज करा लिया आपने बैंक, किसी और बैंक में पैसे, तो फिर मॉडिफाइड डिसीजन फॉर्म जमा करवा दो। नोट, सिर्फ तीस सितंबर इक्कीस आखिरी तारीख थी जब तक पाकिस्तान के सारे लोगों ने ये बताना था कि बिजनेस बैंक अकाउंट कौन सा है। अब तीस सितंबर इक्कीस के बाद अगर कोई बताएगा तो वो फिर गड़बड़ है। Last date to declare business bank account is तीस सितंबर दो हजार इक्कीस। तीस सितंबर के बाद भी बताएगा तो हुकूमत ले तो लेगी बैंक अकाउंट उसका, लेकिन कोई ना कोई शायद पनिशमेंट दे। Legal implication for not declaring bank account बताएं जी, legal implication for not declaring bank account. अगर आपने बैंक अकाउंट ना बनाया, बनाया, अब आप वापस आ गए हैं इनकम टैक्स में, इनपुट आउटपुट की बात ना कीजिएगा, तो अब आपके बिजनेस के खर्चे नॉट अलाउड हो जाएंगे। An expense incurred for business purpose shall be inadmissible while computing income from business under section इक्कीस। तो असल अंदर की बात यह कि उस बैंक से जितने भी खर्चे पे करेंगे ना आप, वो डिसअलाउ हो जाएंगे। उस बैंक से जितने भी खर्चे, चाहे चेक से ही पे करें, चाहे जैसे मर्जी पे करें। अब लिख लें, उस बैंक से अब जितनी पेमेंट्स चाहे चेक से ही हो, नॉट अलाउड हो जाएंगे। अब उस बैंक से जितनी पेमेंट्स चाहे चेक से ही हो, नॉट अलाउड हो जाएंगी। चलिए, बड़ा मजे मजे का चैप्टर है ये, इसमें आसान आसान सी बातें हैं। अगली बात जी, सेक्शन एक सौ पंद्रह। भाई टिश्यू पेपर ला दो। अच्छा, बोले बेवा, यतीम, और तीसरा बोले माजूर, और चौथा बोले नॉन रेजिडेंट। बेवा, यतीम, माजूर और, और यतीम ऐसा जिसकी उम्र 25 साल से कम है, यतीम ऐसा जिसकी उम्र 25 साल से, इन चार लोगों को रिटर्न जमा कराने की जरूरत नहीं है। इन चार लोगों को रिटर्न जमा कराने की जरूरत नहीं है। लेकिन अगर ये चार लाख से ऊपर कमा रहे हैं ना, फिर रिटर्न जमा कराएंगे, फिर कोई रिलैक्सेशन नहीं। तो कब जमा नहीं कराएंगे ये अब जरा समझ रहे हैं आपने। एक चार लाख से ऊपर तो याद रखिएगा पूरे पाकिस्तान में किसी को रिलैक्सेशन नहीं है। जो चार लाख से ऊपर कमा ले, he is required to file a return. ठीक है। अब वो इमरान खान की पिछली बीवी कौन थी? रेहाम खान। अब वो अगर चार लाख से ज्यादा कमा रही हो, कहेंगे मैं तो बेवा हूं, मैं तो बेवा हो गई हूं, मैं, मेरा, मैं नहीं रिटर्न जमा कराऊंगी, तो एफबीआर वाले कहेंगे तू लाखों कमा रही है, करोड़ों कमा रही है, तूने तो रिटर्न जमा, समझ आ गई बात, मिसाल से समझ आ जाती है। अच्छा, तो why she is required to file a return? मेरे ख्याल से तो शायद चार लाख ज्यादा कमाई लेती हो मेरे ख्याल से। अब वो वीडियो भी नहीं है भाई, करें शादी होगी इनकी। अच्छा, ओ सॉरी, बेवा नहीं है, ठीक है ठीक है, कोई और मिसाल ले लें, कोई, कोई और मिसाल ले लें। <laughs> सही सही कह रहे हैं बिल्कुल, बेवा, बेवा की कोई मिसाल दे दें।
किसी औरत का शोर नहीं फौत हुआ, किसी मशहूर औरत का शोर नहीं फौत हुआ दुनिया में। अच्छा चलो छोड़ो। फॉलोइंग पर्सन आ विडो, सही कह रहे हैं आप। An orphan below the age of, ऐसा यतीम जिसकी उम्र 25 साल से, अ डिसेबल्ड पर्सन और आ, यार अगर ये ना इन चार में से किसी एक में फॉल कर रहे हैं तो फिर उन्होंने रिटर्न जमा नहीं करानी। ये चार पॉइंट्स कल पढ़े थे ना, इस्लामाबाद वाला पॉइंट है पूरा कॉपी पेस्ट किया हुआ, और दूसरा कौन सा पॉइंट है यार, रेटिंग एरिया वाला, और तीसरा कौन सा पॉइंट है, रेटिंग एरिया वाला, और गाड़ी वाला, चौथा कौन सा पॉइंट है, गाड़ी वाला। ये हंड्रेड परसेंट मैंने कॉपी पेस्ट किया उधर से, कंट्रोल सी कंट्रोल we किया हुआ है। अगर इन लोगों ने उन चार पॉइंट्स की वजह से रिटर्न जमा करानी हुई ना, तो फिर ये जमा ना करवाएँ। अच्छा, अगर इसके अलावा कोई और वजह बनी ना तो फिर जमा करवाएँगे। अब ये सारी बातें ऐसे समझ नहीं आई। सबसे पहली बेवा का नाम बताएँ, मिस सलमा, बेवा हो गई है, शोहर उसका फौत हो गया, उसने फॉलोइंग इन्फॉर्मेशन शेयर की है। कहती है मेरी इनकम सात लाख है, बात खत्म खत्म, बस बस बस, आगे सवाल ही ना पड़े। She is required to file a return of income. चार लाख से ऊपर वाले को तो याद रखिएगा पाकिस्तान में सिरे से रिलैक्सेशन नहीं है। She is required to file a return of income. बाजी you are required to file a return of income. आपका शोहर अल्लाह को प्यारा हो गया, लेकिन एफबीआर में आप जाएँ बस, you are required to file a return of. आगे उसने बताया मेरे पास गाड़ी है, भाईजान गाड़ी की बुनियाद पर डिसीजन ना लेना, डिसीजन किस बुनियाद पर लीजिएगा, बस चार लाख से ज्यादा है तो डिसीजन इस ये डिसीजन की बेसिस है। तो she is required to file a return of income. आगे रीजन हम लिख देते हैं as income greater than four lakh, ये वजह है, गाड़ी गाड़ी गुड़ी वजह नहीं है। डिसीजन किस बुनियाद पे किया आपने, जो बंदा भी चार लाख से ज्यादा कमाए एफबीआर जाए, बस बात खत्म। दूसरी बेवा का नाम बताएँ, ताहिरा बाजी कभी शोर फौत हो गया, उन्होंने ये इन्फॉर्मेशन आपसे शेयर किया है। टैक्सेबल इनकम इनकी दो लाख है, गाड़ी इनकी तेरह सौ सीसी है। भाईजान चार लाख वाली रिलैक्सेशन तो इनको मिल गई। अब एक सौ पंद्रह कह रहे हैं अगर बेवा से गाड़ी की वजह से रिटर्न मांगनी हो तो ना मांगना, अगर बेवा से गाड़ी की वजह से रिटर्न मांगनी हो तो ना मांगना। इससे किस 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 वजह से आपका दिल चाह रहा था रिटर्न मांगे? गाड़ी के शोर की गाड़ी थी, अपने नाम इसने करवा ली, बस इसको इसके पास अब गाड़ी है, तो गाड़ी की वजह से इससे रिटर्न आपने कुछ समझ आई बात की नहीं? तीसरी मिसाल से ज्यादा समझ आएगी। इरम बाजी हैं, उन्होंने ये फॉलोइंग इन्फॉर्मेशन आपसे शेयर किया। उन्होंने कहा मेरी इनकम दो लाख अस्सी हजार है और मैं बेवा हो गई हूँ, मैंने सीए किया हुआ है। She is a resident CA, कमाल है, हाथ दोगे इसके शोर होते कमाल है जी। अच्छा, she is resident CA. भाई आप जरा सोच के बताएँ, इन चार पॉइंट्स में तो रेजिडेंट सीए नहीं आ रहा, उधर से सिर्फ चार पॉइंट उठाए हैं, सारे नहीं उठाए हमने। अच्छा आप बता दें, ये जो तीसरी औरत है, ये जो तीसरी वाली औरत है भाईजान, आ, क्या मैं ये कह सकता हूं कि सिर्फ चार लोगों को इन सूरतों में रिलैक्सेशन है, इसके अलावा ये चार लोग अगर किसी पॉइंट में ट्रैप हो गए, they are required to file a return of income. अब जो तीसरी वाली औरत है उसकी मैं बात करने लगा हूं, वो चार लाख कमा रही है नहीं जी, पहला ट्रैप तो आपने ये लगाया करना है, वो चार लाख कमा रही है, सबसे पहला ट्रैप। ये तीसरी वाली औरत, वो मेरे ख्याल से सवाल में क्या लिखा है, कितना कमा रही है, दो लाख अस्सी हजार कमा रही है, और दूसरी बात लिखी हुई है वो उसने सीए किया हुआ है, तो चार लाख कमा रही है नहीं, यहां से बच गई।
लेकिन विडो है। विडो को छूट सिर्फ कब अवेलेबल है? इन चार सूरतों में, लेकिन वो इन चार कैटेगरीज में नहीं गिर रही। She is a resident CA, she may be a doctor, she may be having NTN, हो सकता है उसका, उसने फैक्ट्री खोली हो, उसका बिजली का बिल पांच लाख से ज्यादा हो, she will file a return of income in these cases, in these cases, but in these cases she will. I hope मेरे ख्याल से शायद बात क्लियर हो गई हो ये तीनों मिसालों से। अच्छा, पहली वाली कौन थी? पहली वाली का जरा देखें, पहली की इनकम, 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 अच्छा आप ऊपर से चलें, सात लाख इधर ही फंस गई, she will file a return. दूसरी वाली ताहिरानी यार हाथ होगी तो ना इतने आओ तुसी, हाँ दूसरी वाली की इनकम दो लाख, यहां नहीं फंसी, इसके मुताबिक इनकम नहीं जमा करानी। आगे यार गाड़ी, इस चार लोगों को रिलैक्सेशन है, ऐसी इसको आप कह रहे हैं रिटर्न जमा कराओ, ये रिटर्न जमा नहीं करवाएगी, क्यों नहीं जमा करवाएगी? क्योंकि इस इन चार लोगों को रिलैक्सेशन अवेलेबल है ना, तो इस चार कैटेगरीज में से ये चार लोग फॉल कर रहे हैं, विडो यहां फॉल करिए। आगे बताएं, तो यहां तो नहीं फंसी, इन चार पॉइंट्स में भी नहीं है, तो बस लिखते हैं एक्सेप्शंस इन चार पॉइंट्स के लिए हैं। यहां आके आए जरा पहले सफे पे, widow, orphan below, non resident और डिसेबल्ड, इनको रिलैक्सेशन अवेलेबल है। ये पहला सफा था ना? जी जी जी,
वो पाँच सौ छः हज़ार साढ़े सोलह बनता है।
क्या?
पाँच सौ छः हज़ार।
हाँ, पांच सौ स्क्वायर यार्ड मैंने दूसरी क्लास में देख लिया था, वो तकरीबन सोलह मरले बनता है। <laughs> चलो अच्छी बात है ना यार, अगले दिन आके मान तो लिया ना। <clears throat> अच्छा आगे चलें, वो बंदा गलती तस्लीम कर लेना तो उसको अप्रिशिएट किया करें, ये जिंदगी का रूल याद रखिएगा, ये नहीं कि ऊपर चढ़ाई कर दिया करें, तुम हर दफा ऐसे करते हो, हद होगी यार, एक बंदा माफी मांग। अच्छा तो नहीं नहीं मैं तो जनरल बात कर रहा हूँ, तू इधर देख, तू इधर देख। अच्छा हो गया तो अच्छा, अच्छा जी भाई, अगली बात अब ये है कि इसमें से सवाल क्या आता है। तो सवाल इसमें से बड़ा आसान कॉन्सेप्ट है, तो सवाल की इंग्लिश बड़ी टेढ़ी है। सवाल की इंग्लिश आती है persons granted immunity from filing of, immunity को रिलैक्सेशन समझ लें, जो मर्जी समझ लें, persons granting relaxation from filing of return. तीन चार नंबर का सवाल आता है, किन लोगों ने रिटर्न जमा नहीं करानी। अच्छा, को, को, क्लास के बाद निकल के कोई बोंगी ना मारिएगा कि एक ही बंदे में ये चारों चीजें पाई जा रही हों। सर ऐसी विडो जो यतीम हो चुकी है और माजूर है बेचारी और नॉन रेजिडेंट है, ओ हद होगी भाई, ये नहीं है, ये चार अलग अलग बंदे हैं, एंड नहीं लिखा हुआ तीनों के दरमियान, और और लिखा हुआ है। वैसा तो बंदा दुनिया में पता नहीं मिले ना मिले मुश्किल से, जिसमें ये चार शराइत इकट्ठी पाई जा रही हूँ, हद होगी। अच्छा पता है कोई नहीं होता, आप लोग बहुत ज्यादा सोचने लग जाते हैं। अच्छा भाई ये आसान आसान सी बातें रह गई हैं, पेज तीन सौ नौ पे आ जाएं। तीन सौ आठ छोड़ा हुआ है ना, लेकिन तीन सौ आठ में छोड़े हुए के लिए तीन सौ आठ में दो बातें पढ़ ली थी, तीन सौ आठ में आए दो बातें पढ़ ली थी। यार जब पहली दफा रिटर्न जमा करानी है ना तो वो तो छह बातें थी। अकम्पनीड फॉर्मेट शॉर्मेट कोई होना चाहिए, लिखा होता है, साइन होना चाहिए, ऑल पर्टिकुलर्स होने चाहिए, वेल्थ स्टेटमेंट होनी चाहिए, फॉरेन इनकम एसेट स्टेटमेंट होनी चाहिए और evidence of payment of tax होना चाहिए। वो पहली दफा रिटर्न जमा कराने की शराइत है। ये है रिवाइज रिटर्न जमा कराने की शराइत, ठीक है, ये है रिवाइज रिटर्न। रिवाइज रिटर्न जमा करवानी है तो अकाउंट्स जमा करवाएं अपने, हो सकता है कमिश्नर का अकाउंट्स की जरूरत नहीं है, और आप अपने साइन करें और रीजंस बताएं। ये बातें जो नीचे वाली है ना वो रह गई थी हमारी। अच्छा अगला सफा, यार कुछ हमने रिवाइज रिटर्न बनाने के बारे में ना एक टेबल छोटा सा पढ़ा था सेल्स टैक्स में, उस टेबल को इस टेबल से कंपेयर ना कीजिएगा क्योंकि उसकी थीम और इसकी थीम में जमीन आसमान का फर्क है। याद आ रहा होगा शायद आपको, हुकूमत इनकम बढ़ रही है, सेल बढ़ रही है या इंपोर्ट, इस किस्म की कोई बातें थी, वो छोड़ें, तो उसको इससे पहले तो बातें कंपेयर ना कीजिएगा, इसकी अपनी थीम है। रिटर्न रिवाइज करने से क्या कमिश्नर की इजाजत की जरूरत है या नहीं? तो लॉ मेकर कहते हैं नहीं, कहते हैं कमिश्नर की इजाजत की आपको बिल्कुल जरूरत नहीं है। अगर आपने रिटर्न रिवाइज करनी है खुशी से आके करवाएँ। अगर रिटर्न जमा कराने के 60 दिनों में आपने रिवाइज करनी है, अगर रिटर्न जमा करवाने के 60 दिनों में आपने रिवाइज करनी है तो कोई इजाजत की जरूरत नहीं, आप खुशी से आकर रिटर्न जमा करवाएँ। ओरिजिनल रिटर्न आपने 30 सितंबर 16 को जमा करवाई, किसने जमा करवाई? 30 सितंबर 16 को। क्या 15 अक्टूबर 16 60 दिन के अंदर अंदर है? सोच लें एक दफा, ये नवंबर है ना, तो ये सॉरी ये सितंबर है ना, तो ये, ये अक्टूबर है, तो 15 दिन के अंदर आ गए आप। तो मैंने क्या लिमिट बताई है? तो क्या मैं इसको कर सकता हूं आपके समझने के लिए इस तरह विद इन 60 डेज, ताकि समझ आ जाए बात। क्या ये बंदा 60 दिन के अंदर आ गया? ओरिजिनल रिटर्न कब जमा कराई? 30 सितंबर को। दिल चाहा जाके क्या जमा करवा दूं? आई कैप में रिवाइज करके पेपर नहीं हो सकता जमा, वो और ही चक्कर है, वो नया ही पेपर देना पड़ता है अगली दफा, ठीक है। तो लेकिन इधर रिटर्न जमा दोबारा, ओरिजिनल रिटर्न कब जमा करवाई? Tax payer decided to file within 60 days, बोले यस और नो, विद इन 60 डेज जल्दी जमा करवा दी इसने, तो no approval of commissioner is. उधर थोड़ी डिफरेंट स्टोरी थी सेल्स टैक्स में, कभी जाके अकेले में देखिएगा, दोनों को कंपेयर करके, उधर डिफरेंट स्टोरी थी। अच्छा, इधर tax payer decided to file revise return late. Late का क्या मतलब है? ये जरा दिन देखें, ऐसे गिनने की जरूरत नहीं, जरा अंदाजा लगाएं, ये ज्यादा 60 डेज से ज्यादा नहीं बन रहे? अबव लिख देते हैं, अबव 60 डेज, 60 डेज से ज्यादा बन रहे हैं। सितंबर का महीना चल रहा है ना, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, ये तो मेरे ख्याल से कोई 120 से भी ऊपर दिन बन रहे हैं। अब बताएं आपका लेट जमा कराने का रिटर्न इरादा बना या जल्दी जमा करवाने का? लेट। अब आप बहुत लेट जा रहे हैं, अब आपको कमिश्नर की अप्रूवल की जरूरत है या नहीं, अब ये बहस है। अब इसमें वही बात जो अल्हम्दुलिल्लाह आपको आती है, अगर आप हुकूमत को फायदा दे दें, यानी आपकी बिजनेस इनकम 8 लाख से 9 लाख हो रही है, तो हुकूमत को, या आपका लॉस कम हो रहा है, या आपका लॉस क्या हो रहा है, कम हो रहा है। यार ये ना दोनों सूरतों में ना हुकूमत को फायदा होता है, ये कुछ बच्चों को समझ नहीं आता था तो मैंने ये सफ़े के एंड पे बनाया हुआ है। यार जिंदगी में बात याद रखना, इनकम बढ़ेगी तो हुकूमत को फायदा होगा, सफ़े के एंड पे मैंने लिखा हुआ है ये, और लॉस ये इतना डिम सा नजर आ रहा होगा, किताबों पे सही नजर आ रहा होगा, और लॉस कम होगा तो हुकूमत को फायदा होगा। इसकी लॉजिक समझें, ये टाइमलाइन है, ये जीरो है, ये नेगेटिव्स हैं, ये पॉजिटिव्स हैं, तो इनकम जितनी बढ़ती रहेगी, हाँ बल्कि मैं, मैं खड़ा हो जाता हूँ, इनकम जितनी बढ़ती रहेगी हुकूमत खुश होती रहेगी। अ-, अब मैं जरा चल रहा हूं, बताइएगा लॉस क्या हो रहा है? मेरे चलने से लॉस कम हो रहा है, ये तो अल्लाह के हुक्म से। अच्छा मैं चल रहा हूं तो बताएं लॉस क्या हो रहा है? लॉस कम हो रहा है, तो लॉस कम हो रहा है, चलते चलते मैं जीरो पे पहुंचा, अ, मैं चलते चलते जीरो पे पहुंचा, अब क्या होना शुरू हो गया?
लॉस कहां से बढ़ना शुरू हो गया? अब तो इनकम बढ़ना शुरू हो गई है। दोबारा चलते हैं, मैं चल रहा हूं तो क्या कम हो रहा है? लॉस कम हो रहा है। एक वक्त आया मैं जीरो पे पहुंच गया, तो अब क्या हो रहा है? इनकम बढ़ रही है। तो अगर मैं इस तरफ चलता हूं तो लॉस कम हो रहा है, इनकम, इसे हुकूमत हैप्पी होगी। और अगर मैं ऐसे चलना शुरू कर दूं तो हुकूमत कहेगी चल मुंह उधर कर, मैं कहूंगा नहीं। अब इनकम क्या हो रही है? बढ़ रही है। यार ये टुन बैठे हुए हैं सारे। <laughs> इनकम क्या हो रही है? और लॉस बढ़ना शुरू हो गया। तो असल में लॉस बढ़ने से हुकूमत गमगीन होती है। लॉसेस जब हमारे बहुत बढ़ जाते हैं ना तो अगले साल के प्रॉफिट्स में से हमने माइनस करने होते हैं, फिर हुकूमत गमगीन हो जाती है। तो याद रखें असूल, बोलें दो असूल। नंबर वन, इनकम बढ़ने से भी हुकूमत खुश होती है और लॉस, हत्ता कि लॉस कम होते होते जब जीरो आ जाते हैं ना तो हुकूमत कहती है अब आपकी टैक्स कैलकुलेशन शायद सही है। तो लॉस कम होने से भी हुकूमत खुश होती है और इनकम। अच्छा, हम खड़े कहाँ थे? अगर साठ दिन के अंदर अंदर आओ तो अप्रूवल की जरूरत, अगर साठ दिन के बाद आओ तो उसमें दो सिनेरियोज बनेंगे। अगर आप इनकम या लॉस तो फिर अप्रूवल की जरूरत, फिर तो इमरान खान जफ्फी डालेगा आपको। क्यों? क्योंकि इनकम आपकी बढ़ रही है। लेकिन अगर इनकम आपकी कम हो रही है और लॉस आपका, तो अप्रूवल इज रिक्वायर्ड, फिर कमिश्नर से आपको अप्रूवल की जरूरत है। डन। तो बड़ा आसान सा ऐसा। तो बता दें साठ दिनों में अगर चले जाएं तो अप्रूवल की जरूरत नहीं है, है ही नहीं, सिरे से कोई अप्रूवल की जरूरत। अगर साठ दिनों के बाद जाएं तो नहीं, नहीं बिल्कुल बात ये नहीं, जरूरत नहीं, ये, ये फिक्रा गलत है। अगर साठ दिनों के बाद जाएं तो जरूरत है। अगर साठ दिनों के बाद जाएं तो दो सिनेरियो हैं। अगर हुकूमत को फायदा देना है तो जरूरत नहीं है अप्रूवल की। अगर हुकूमत को नुकसान देना है, वो अलग बात है कि हुकूमत को फायदा कैसे होता है, वो इनकम बढ़ने से फायदा होता है या लॉस कम होने से फायदा होता है। अच्छा, एक यार और रिलैक्सेशन अवेलेबल है। ये जो है ना दिन, ये तो मैंने एग्जैक्ट सिक्सटी डेज रखे हैं यहाँ पे, ये मैं दिन जरा काउंट भी कर लेता हूँ। पंद्रह जनवरी है ना, तो एक और साठ दिन है, ये, ये कोई और साठ दिन है। जरा पंद्रह जनवरी से आगे मुझे साठ दिन गिनवाएं। सोलह से गिनना शुरू करें, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस। इसका एक तरीका होता है सोलह से गिना, एक तरीका होता है इकतीस माइनस पंद्रह का लेटर पे लिख लें। ये मैंने आपको शॉर्टकट बताया हुआ है। इकतीस माइनस पंद्रह भी लेटर पे लिखा जा सकता है, सोलह से गिना भी जा सकता है उंगलियों पे। सोलह, इकतीस माइनस पंद्रह कितना आ रहा है? सोलह दिन आ रहे हैं। तो वैसे उंगलियों पे सोलह से इकतीस में गिन के देख लेंगे तो हज़रत तसल्ली हो जाएगी। सोलह दिन आ रहे हैं। जनवरी में सोलह दिन, फरवरी में अट्ठाईस दिन, और मुझे सिक्सटी आपने पूरे करवाने हैं। <clears throat> तो मार्च में कितना, कौन सी तारीख बनी? सोलह। ये ना मैंने एग्जैक्ट सिक्सटी डेज लिखे हैं, एग्जैक्ट सिक्सटी लिख लिखा है आपने अपनी किताब पे, साथ वाले ने भी लिखा है, गुड। और ये भी लिखा है उसने, ये मैंने एग्जैक्ट सिक्सटी डेज लिखे हैं। ये बातें बड़ी आसान है, समझनी जरूर है, ये नहीं कि समझ ना रहे हो। अगर कमिश्नर ने अच्छा आपने इजाजत अब किससे जाके मांगी है? अगर कमिश्नर ने इजाजत दे दी साठ दिनों में तो फिर तो बहुत अच्छी बात है, फिर तो बहुत अच्छी बात है, कमिश्नर ने खुद ही इजाजत दे दी है। लेकिन दो सिनेरियो बन सकते हैं। क्या? <clears throat> कमिश्नर चुस्त था, साठ दिनों में इजाजत दे दी, तो फिर रिवाइज रिटर्न वैलिड है, रिवाइज रिटर्न जमा करवाएं। कमिश्नर सुस्त था, साठ दिनों में इजाजत नहीं दे सका, commissioner has given the approval and by सोलह मार्च, कमिश्नर भूल गया, कमिश्नर भूल गया कि मैंने इजाजत देनी है। अब क्या सजा मिले कमिश्नर को? कमिश्नर भूल गया, लिखें कि मैंने इजाजत देनी है, उसे याद ही नहीं रहा कि किसी ने आके कुछ कहा भी हुआ है, जैसे प्रिंसिपल साहब को आप एप्लीकेशन दें डिस्काउंट के लिए किसी चीज के लिए, उनको भूल ही गया, कमिश्नर भूल गया कि मैंने इजाजत देनी है, कमिश्नर भूल ही गया बेचारा, साठ दिन, साठ दिन तक भूला रहा। अब कुछ नहीं हो सकता भाई कमिश्नर, अब तू मजे कर, अब एज्यूम कर लिया जाएगा कि रिटर्न। एक तीसरा सिनेरियो भी बन सकता है, वो मैंने यहाँ नहीं बनाया, कमिश्नर इजाजत देना दे, फिर तो जाहिर बात है रिटर्न इनवैलिड है। <coughs> क्लियर? अच्छा, अब मतलब बता दें जरा तसल्ली से दोबारा, जिस सिनेरियो में इजाजत चाहिए वो मेरे ख्याल से यही सिनेरियो है, तो इसी को आगे मैं बढ़ाऊं, बाकियों को तो बढ़ाने की जरूरत ही नहीं। इस सिनेरियो को भी मैंने आगे नहीं बढ़ाया, इस सिनेरियो को भी मैंने आगे नहीं बढ़ाया, क्योंकि इजाजत की जरूरत ही नहीं है। आगे बढ़ने की कहाँ जरूरत है, जहाँ इजाजत की। जिस सिनेरियो में मैंने कहा इजाजत की जरूरत है, अगर उस सिनेरियो के अंदर कमिश्नर ने आपको इजाजत दे दी साठ दिनों में, फिर तो बहुत अच्छी बात है, आपकी रिटर्न वैलिड होगी। कमिश्नर ने इजाजत ना दी तो ना दी, वो मैंने सिनेरियो नहीं डाला इधर, कमिश्नर ने इजाजत नहीं दी तो ना दी तो ना दी। एक सिनेरियो मैंने और पुट किया है, कमिश्नर ने ना ये कहा इजाजत दे रहा हूं, ना ये कहा इजाजत दे रहा, भूल गया इजाजत देना। अगर साठ दिन आप गुजर गए और इजाजत नहीं मिली आपको, तो एज्यूम किया जाएगा इजाजत और आपकी रिटर्न वैलिड है। डन। पेज थ्री जीरो एट। ये इट से क्या मुराद है? Revise return, revise return, it से क्या मुराद है? रिवाइज रिटर्न। पिछले सफे पे आ गया हूं मैं, बीए कराने लगा हूं मैं आपको, ये बीए इंशाल्लाह हो जाएगा पांच सात मिनट में। इट से क्या मुराद है बोले? Revise return is accompanied by approval of commissioner. अच्छा, मोटा मोटा रूल क्या कहते हैं? अप्रूवल चाहिए कमिश्नर की। हाउएवर दिस अप्रूवल, इसको आसान कर लें, क्या लिखेंगे यार इधर? However, however approval is excellent, excellent, however approval is not required, however approval is not required, लिख लें इस तरह, आसान कर लें। It is accompanied by approval of commissioner, however approval is not required if revised return is filed within 60 days. सही है जी? अ, नजर मारो नीचे। It is accompanied by approval of commissioner, however approval is not required if revised return is furnished within. अगर रिवाइज रिटर्न आप साठ दिनों में जमा करवा दें तो माय डियर अप्रूवल की जरूरत हम्म, बोलो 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 नहीं, नहीं है। सही है जी। अगर रिवाइज रिटर्न आप सिक्सटी डेज में जमा करवा दें तो अप्रूवल की जरूरत नहीं है। ये दो, दो लाइनें मत पढ़ें, तीसरी line, further no approval is required if taxable income is more, if taxable income is, अगर हुकूमत को फायदा दे रहे हैं देन नहीं, ये हाँ ठीक है, मोर देन, और लॉस डिक्लेयर्ड इज लेस देन डिटरमिन्ड, इसको जरा अंडरलाइन करके अभी फिलहाल कुछ और लिख लें, डिटरमिन्ड अंडर ओरिजिनल रिटर्न, अभी सेक्शन एक सौ बीस नहीं पढ़ा ना, determined under original return, original return की बनिस्बत अगर आप इनकम ज्यादा कर दें तो जी आया नू, लॉस कम कर दें तो जी आया नू, वेलकम।
आप पढ़ें, सादा सी बात है, no approval is required, no approval is if income is more, more than, more than original return और loss is less than original return, तो भी अप्रूवल की जरूरत नहीं है। अब ये दो बातें जो मैंने पढ़ी वो दरमियान वाली दो लाइनें पढ़े बगैर जरा मुझे बताएं। पहली लाइन क्या लिखी हुई है, या ठहर जाए मैं पढ़ता हूँ। It is accompanied by approval of commissioner. पहला हमने समझा कि कमिश्नर की अप्रूवल चाहिए होती है, पहली लाइन में ये लिखा हुआ था, लेकिन आगे उसने कहा नहीं, however approval is if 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 revised return is furnished within 60 days. दूसरा हमने क्या पढ़ा, no approval of commissioner is required if income is more और लॉस is less. ये बात हो गई। आ, ये बात पढ़ ली, ये बात भी पढ़ ली, इनकम इज मोर और लॉस इज लेस। अब कौन सी बात रहेगी, ये वाली बात रहेगी। तो इस वाली बात में बस वो ये वाली बात अब कर रहा है। Further where commissioner has not passed order of approval in writing, जहां कमिश्नर भूल जाए, सुस्त कमिश्नर ऑर्डर देना भूल जाए अप्रूवल का, for revision of within 60 days, 60 दिनों में वो ऑर्डर देना भूल जाए, ये अलग से 60 दिन है, ये हमारी रिक्वेस्ट के बाद 60 दिन शुरू होंगे। तो from the date revision was requested कर लें इसे, from the date revision was requested by us by tax payer, तो फिर क्या एज्यूम किया जाएगा, बोले it will be assumed that, बोल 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 बोले कमिश्नर हैज गिवन the, तो फिर क्या एज्यूम किया जाएगा, कमिश्नर ने अप्रूवल दे दिया। अब असल में ना अगर आप सिनेरियोज के नाम रखें तो मैं आपको लिंक करवा देता हूं फिर। आ, ये सिनेरियो नंबर 1 हो गया, ये सिनेरियो नंबर 2 हो गया और ये सिनेरियो नंबर 3 हो गया। ये तीन सिनेरियोज हैं। अब मैं ऊपर से जाकर लिंक करवाने लगा हूं, 1 2 3। ये सिनेरियो के ऊपर भी लिखा हुआ है 1 2, वो उस चक्कर में ना पड़िएगा, बस ये नंबरिंग दें 1 2 और 3, डन। अब भाईजान वन, वन उसने पता है कहाँ डिस्कस किया है, 1 उसने डिस्कस किया है यहां, और 2 उसने डिस्कस किया है यहां, और 3 उसने डिस्कस किया है यहां। होगी लिंकिंग? चलें इधर ही याद कर लें आप बैठे बैठे, 1 को याद करें। कमिश्नर की अप्रूवल चाहिए, लेकिन कब नहीं चाहिए? जब आप 60 दिन में जा रहे हैं, जब आप 60 दिन में जा रहे हैं तो अप्रूवल की जरूरत नहीं है। एक सिनेरियो में अप्रूवल की जरूरत नहीं है, जब इनकम बढ़ा के जा रहे हो या लॉस, ये वो दूसरा वाला सिनेरियो। और आखिरी सिनेरियो, अगर आपने अप्रूवल की रिक्वेस्ट कर दी और कमिश्नर 60 दिन में अप्रूव ना कर पाए, ये कमिश्नर के लिए 60 दिन है, हमारे लिए नहीं है, और कमिश्नर 60 दिन में अप्रूव ना कर पाए तो कमिश्नर को क्या सजा मिलेगी? समझा जाएगा कमिश्नर ने अप्रूवल दे दिया, हालांकि कमिश्नर ने साइन करना भूल गया था, लेकिन अज्यूम किया जाएगा उसने साइन कर दी और अप्रूवल उसने दे दी। डन।
अच्छा यार, कई दफ़ा ऐसा होता है, ये अगली बात समझ आ गई, ठीक है, ना समझ आई कोई मसला नहीं, इसलिए कह रहा हूँ आज याद कर लीजिएगा इस बात को, ना समझ आई कोई मसला नहीं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि ना अभी हमने 121 पढ़े, ना 122 पढ़े, ना 122 ए पढ़े, ना 129 पढ़े, ना 132 पढ़े, ना 133 पढ़े, ये सारे सेक्शन हमने नहीं पढ़े। तो ये सारे सेक्शन पढ़ के एक दफा दोबारा नजर मार लेंगे जरा के, फिर आप कहेंगे हाँ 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 अच्छा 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 ये लिखा हुआ था। लेकिन को आज मैं कहता हूँ इसको रटा तो मार लें यार घर जाके। अ, अंग्रेजी जरा पढ़ें, taxable income in revised return is greater, बोले वो अगेन हुकूमत को खुशी वाला सिनेरियो है ना, taxable income in revised return is loss in revised return is less, again हुकूमत वाला सिनेरियो है। Then the income determined in previous order issued by tax और appellate authority. ये क्या है यार, ये हमारी रिटर्न से कंपेयर नहीं कर रहा, ये शायद कोई कोर्ट का ऑर्डर आ गया है, कोर्ट का फैसला आ गया, उसके बाद आपका दिल चाहा कोर्ट से भी शायद गलती हो गई है, मैं और ज्यादा टैक्स दे दूं हुकूमत को, तो ये कोई आप बहुत ही ज्यादा नेक इंसान है। देन हमारी पुरानी रिटर्न की निस्बत, नहीं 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 नहीं, ऊपर क्या कह रहा था, ऊपर कह रहा था हमारी पुरानी रिटर्न की निस्बत एज कंपेयर टू, मैंने इसको कटवा के क्या लगवाया था, देन डिटरमिन्ड अंडर ओवर, इधर हमारी ओरिजिनल रिटर्न से ज्यादा हो रहा है, ना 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 ना, इधर किसी और चीज से कंपेयर करें, पता नहीं वो क्या चीज है, हमें समझ में नहीं आ रही, लेकिन पढ़ लेते हैं आज। Taxable income in revised return is greater than income determined in previous फैसला, पता नहीं ये कौन हमारे खिलाफ फैसले किया करेंगे इन चैप्टर्स में। प्रीवियस फैसला issued by tax authority, tax authority F B R वगैरह, एपलेट अथॉरिटी कोर्ट वगैरह। तो अगर उनके फैसलों के बाद भी हमारा नेकपन अंदर से जाके और हमारा दिल चाहे और ज्यादा टैक्स जमा कराएं, कहते हैं आ जाओ, कोई मसला नहीं, आ जाओ, कोई मसला नहीं। तो कोर्ट में कोई केस चल जाए और बाद में आपका दिल चाहे अगली पार्टी को थोड़े और पैसे देने को, तो हुकूमत कहती है आ जाओ, कोई मसला नहीं, यानी एफबीआर को और पैसे दे दें जाके। तो ये जरा याद रहेगा। यहां क्या लिखा हुआ था, then determined under original return, ये मैंने लिखवाया। और यहां क्या है, देन डिटरमिन्ड, इनकम का लफ्ज काट दें, देन डिटरमिन्ड काफी है, द इनकम, और loss in revised return is less than determined in previous order issued by फलां और फलां authority. If the above condition is not fulfilled, the return shall be considered as, if the above conditions लिख लें बल्कि सारी हैं, सारी हैं। If the above conditions are, ऊपर वाली सारी, if the above conditions are not fulfilled, तो रिटर्न को क्या समझ दिया जाएगा, the mode manner for seeking of revision shall be prescribed by board. छोड़ें, याद करनी लाइन ये कर लीजिएगा, वरना क्या छोड़ें। अच्छा अगले सफे पे लाइन है, इसको नहीं काटना। The commissioner shall grant, commissioner का सी बड़ा रखा करें यार, commissioner shall grant approval in case of a bonafide omission और, अच्छा अगला सवाल है कमिश्नर कब इजाजत देगा कब नहीं देगा, ये भी तो मसला है ना। इशू क्या आया था जिसकी वजह से कमिश्नर इजाजत दे, तो जब भी कहते हैं आपकी भूल हुआ करेगी ना, कमिश्नर इजाजत दे दिया करेगा। तो commissioner shall grant approval in case of bonafide, bonafide होती है ऐसे गलती, जानबूझ के नहीं किया आपने, गलती, भोली भोली गलती, भोली पहलवान नहीं, ये भोली गलती, भोली गलती को क्या इंग्लिश में कहते हैं, मासूम गलती, चलें समझ लें, मासूम, मासूमाना गलती को माफ कर देगा। The commissioner shall grant approval in case of मासूमाना, हाँ मासूमाना कर लेते हैं, मासूमाना ये उर्दू वाला है, <laughs> इंग्लिश की डिक्शनरी खोल के बैठे हो घर जाके। The commissioner shall grant approval in case of मासूमाना omission और मासूमाना रॉन्ग स्टेटमेंट। जैसे आप कई दफा कहते हैं ना अगले को मेरे दिल में कुछ होता है, जुबान पे कुछ और आ गया, कमिश्नर कहेगा अच्छा अच्छा चल ठीक है, खैर जा जा यार भाई, ये तो अपना दोबारा ना आई। अच्छा अच्छा जी, रिवाइज रिटर्न फाइल करने की शराइत बता दें। रिवाइज अकाउंट जमा करवाएँ या रिवाइज्ड ऑडिटेड अकाउंट जमा करवाएँ, लेकिन अगर कमिश्नर कहे तो रिवाइज अकाउंट बेशक जमा, साइन करें और रीजंस बताएँ। अच्छा, अप्रूवल कमिश्नर की उसके अंदर काफी डिटेल से बात होगी। अप्रूवल कमिश्नर की साठ दिनों के अगर अंदर चले जाए कोई नहीं चाहिए, साठ दिनों के बाद जाए तो अप्रूवल एक सिनेरियो में नहीं चाहिए अगर इनकम बढ़ा रहे हैं, दूसरे सिनेरियो में अप्रूवल चाहिए, अगर ना दे तो एज्यूम किया जाएगा अप्रूवल मिल गई। ये तीसरी बात, बस ये तीन बातें। और अगर कभी कोर्ट का फैसला आ जाए उसके बाद भी आपका नेकपन जागे और आपका दिल चाहे फिर दोबारा इनकम रिवाइज करूं तो जी आया ना, कोई मसला नहीं। इस पेज पे क्या करेंगे घर जाके, पेज थ्री इलेवन पे चलें, ठीक है, पेज थ्री ट्वेल्व पे आ जाएं। बस अब आज जो मेन टाइम आपने घर में देना है ना, वो ये तीन पॉइंट्स याद करने पे आपको टाइम लगेगा, साठ दिन और ये सारा, और ये कुछ भी नहीं है यार, ये ऐसे जुबानी जुबानी सुन लें। वेल्थ स्टेटमेंट कल हम इंशाल्लाह बनाएंगे, कल की क्लास में न्यूमेरिकल इसका सॉल्व करेंगे। वेल्थ स्टेटमेंट एक ऐसा सफा होता है जिसमें आपकी जायदाद की लिस्ट आती है। मिसाल के तौर पे मैं बात करूं, अ, बिलावल की, बिलावल के पास कितने एसेट्स हैं, बिलावल की सिंध में कितनी लाइबिलिटीज हैं अपनी जाती, जाती कितने एसेट्स हैं जाती, कितनी लाइबिलिटीज हैं, क्या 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 कमा रहे हैं, क्या क्या वो खर्चे कर रहा है, उसके बीवी बच्चों के, बीवी बच्चे तो उसके हैं नहीं, बीवी बच्चों के या उसके फैमिली डिपेंडेंट्स के, उनके पास जो है कितने एसेट्स पड़े हुए हैं और वो कितने खर्चे किए हैं, और एक रिकॉन्सिलिएशन सी बनती है, वो जमा करवा दे हुकूमत को। तो <clears throat> ये किस किस ने जमा करवानी है? वेल्थ स्टेटमेंट जमा करवानी होती है हर इंडिविजुअल ने पाकिस्तान में और हर एओपी के पार्टनर ने, हर इंडिविजुअल ने और हर एओपी के पार्टनर ने, इन लोगों ने वेल्थ स्टेटमेंट जमा करवानी है बस। और वेल्थ स्टेटमेंट रिवाइज भी हो सकती है, पढ़ लें कुछ चीज़ें तो पूछ लें, कल बनाएंगे ना इंशाल्लाह, बातें ज़्यादा समझ आ जाएंगी। फिलहाल जरा याद कर लें वेल्थ स्टेटमेंट में क्या क्या चीज़ें होती हैं। The commissioner may by notice require any individual to file a, it will contain the following particulars. Wealth statement में क्या क्या होगा जी? Total assets and liabilities of a person, total assets and liabilities of बीवी, फर्ज करें बिलावल की शादी होगी, total assets and liabilities of minor children and other dependents on the date specified in the notice. खैर, uh, assets transferred by Bilawal to any other person, हो सकता है बिलावल कोई एसेट ट्रांसफर कर दे किसी को, तोहफे में दे दे, किसी भी वजह से ट्रांसफर कर दे during the period specified. During the period क्या मतलब भाई, एसेट अगर किसी को ट्रांसफर करते हैं तो एज ऑन नहीं करते, साल में बार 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 करते रहते हैं। तो इधर लफ्ज लिखना है पेपर में आपने during the period, during the period को अंडरलाइन कर लें। तो एसेट ट्रांसफर साल में एक दफा करते हैं या बार बार करते रहते हैं, जिसमें पी एंड एल के साथ आप लोग लिखते हैं अकाउंटिंग क्लास में ड्यूरिंग द ईयर। तो asset transfer by Bilawal to any any other person during the period specified in the notice. Notice में आमतौर पे साल ही होता है, साल बता देगा कमिश्नर कि इस साल में आपने कितने एसेट ट्रांसफर किए। And the consideration for transfer, जाहिर बात है कितने का बेचा लिखें, कितने का बेचा, कंसिडरेशन फॉर ट्रांसफर। कुछ लोग मुफ्त में ट्रांसफर कर देते हैं, कुछ पैसों का ट्रांसफर करते हैं। <coughs> द डिटेल ऑफ खर्चे, कितने के कपड़े खरीदे, कितने के जूते खरीदे, क्या क्या खरीदा घर में, घर के बिजली के बिल कितने आए, इस सब का रिकॉर्ड बिलावल ने रखना है। The detail of expenditure incurred by person, his spouse, his minor children and other dependents during the period specified in the notice. <coughs> Done. एक रिकॉन्सिलिएशन भी कल हम इसकी बनाएंगे। रिकॉन्सिलिएशन क्या होगी? साल के शुरू की जायदाद ले लेंगे, साल के एंड की जायदाद ले लेंगे और मैच करेंगे कि ये दोनों फिगर्स में फर्क किस वजह से आया है, कुछ कमाया होगा, कुछ खर्च किया होगा, तो इसका नाम क्या पड़ जाएगा? It will be furnished by the due date specified in the notice. Commissioner ने नोटिस देके मांगी थी ना, तो ये जब तक, जब कमिश्नर आपको नोटिस देगा तब तक आपको फिर जमा करवानी पड़ेगी। किस बंदे ने जमा करवानी है ये? हर पाकिस्तानी बंदे ने जमा करवानी है जो रिटर्न जमा करवाने जा रहा है। रिटर्न किसने जमा करवानी है वो कल बहुत डिटेल से पढ़ लिया हुआ है, वो कल बहुत डिटेल से पढ़ लिया हुआ है। तो जिसने भी रिटर्न जमा करवानी है उसने सारी ये डिटेल भी जमा करवानी है। Every resident individual shall furnish a wealth statement and wealth किसके साथ जमा करवाएगा? अलॉन्ग विद रिटर्न, जिसने रिटर्न जमा करवाने जा रहा होगा। It will be furnished by the due date for furnishing the, ये तो लिख लें, अलॉन्ग विद का मतलब भी तो यही था, अलॉन्ग विद को अंडरलाइन करके इधर लाइन खींच लें, यही तो मतलब था अलॉन्ग विद का। दोबारा क्यों लिख रहा है ये? अलॉन्ग विद का भी तो यही मतलब था। आपने किसके साथ जमा करवानी है? रिटर्न के साथ। क्या जमा करवानी है? जिसमें क्या डिटेल होगी? Assets, liabilities, assets transferred, expenses और वेल्थ रिकॉन्सिलिएशन। क्या चार चीजें ऊपर पड़ी हैं? Assets, liabilities, assets transferred. Okay. Can wealth statement once furnished be revised? क्या वेल्थ स्टेटमेंट ऐसा जमा करवा दें तो रिवाइज हो सकती है? If a person discovers any omission or wrong statement in a, अगर आपको कोई वेल्थ स्टेटमेंट में गलती मिल जाए, ही कैन रिवाइज इट। आप इसको क्या कर सकते हैं? रिवाइज कर सकते हैं by intimation to the commissioner. Commissioner को इंटीमेट करके भाई मैं रिवाइज, रिवाइज वेल्थ स्टेटमेंट लेके आ रहा हूँ। रिवीजन, अब कल हम जब वेल्थ स्टेटमेंट बनाएंगे तो पता चल जाएगा वेल्थ स्टेटमेंट और रिटर्न में फर्क क्या होता है। Revision can be made before the receipt of notice for amendment in assessment. ये रिवीजन कब तक हो सकती है? ये, ये सारी कहानी याद है? इसके बाद क्या, इसके बाद असेसमेंट ऑर्डर आता है ना, इससे पहले पहले जब मर्जी रिवीजन कर दें कोई मसला नहीं। काटने के बाद रिवीजन करने की इजाजत, घूरने के बाद रिवीजन करनी है कर दें, बार्किंग के बाद रिवीजन करनी है, लेकिन अगले ने काट ली है और आप फिर रिवीजन करें रिटर्न की, तो इसकी इजाजत, वो वेल्थ स्टेटमेंट की इसकी इजाजत तो कब तक रिवीजन हो सकती है? बोले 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 बोले, नोटिस ऑफ ऑडिट से पहले, शो कॉज नोटिस से पहले या काटने से पहले? ओ सॉरी, ये पॉइंट हमारा रह गया था। Every partner of an AOP, every partner of an AOP shall furnish wealth statement, wealth reconciliation statement along with the return. अच्छा, if a person discover any omission or wrong statement या वेल्थ स्टेटमेंट, क्या मतलब डिस्कवर द रॉन्ग स्टेटमेंट? बिलावल भूल गया था लाहौर के अंदर भी बहरिया टाउन में उसका प्लॉट है, भूल गया था डालना, वेल्थ, वेल्थ अपनी गलत बता दी, या भूल गया था मैंने खर्चा करते हुए जो है वो फलां होटल में खाना खाया था वो मैं बताना भूल गया, तो कोई मसला नहीं। If a person discovers any omission or wrong statement in a wealth statement, he can revise it by intimation to commissioner. Revision can be made before the receipt of notice for, ये कौन सा नोटिस है? Notice for amendment in assessment. आपको काटा जाने लगा है, उस काटने से पहले पहले आप क्या कर सकते हैं? रिवीजन कर सकते हैं। सर ये क्या होता है अमेंडमेंट ऑफ असेसमेंट? भाई बड़ी डिटेल से एक दिन में पढ़ेंगे, 122 डिटेल से पढ़ लेंगे फिर पता चल जाएगा। अच्छा, revise wealth reconciliation statement जाहिर बात है अगर आपने वेल्थ स्टेटमेंट रिवाइज किया है तो ये जो कोई चीज अजीब सी हमने पढ़ी है ये भी तो रिवाइज करनी पड़ेगी। एक तो वेल्थ स्टेटमेंट है ना, और कल एक वेल्थ रिकंसिलेशन स्टेटमेंट भी बनाएंगे, दो चीजें बनाएंगे। तो revise wealth reconciliation statement and reasons for revision will also be filed. Reasons तो हमेशा बतानी होंगी। अच्छा, if commissioner is of the opinion that revision is made for correcting a मासूमाना ओमिशन, और वही बात, वही बात, अगर कमिश्नर समझे कि मासूमाना गलती हो गई थी, he will declare such revision as valid. समझ आ गई? इसको काट दें ब्रैकेट वाली चीज को। तो ये बात और वो रिटर्न वाली बात सेम है। तो कमिश्नर कब आपकी गलती को सही मान लेगा? जब आप साबित करें आके मेरी गलती तो मासूमाना थी। आप कहें मुझे क्या पता यार, मेरे से गलती होगी, बस इंसान हूं, क्या हो गया। दोबारा पढ़ लें, फिक्रा याद भी कर लें। If commissioner is of opinion that revision is made for correcting मासूमाना गलती, मासूमाना गलती, he will declare such revision as valid. Explanation, wealth statement cannot be revised after the expiry of maximum कितने साल में वेल्थ स्टेटमेंट रिवाइज कर सकते हैं? 2050 में 2002 की वेल्थ स्टेटमेंट रिवाइज हो सकती है? 2050 में 2002 की वेल्थ स्टेटमेंट। तो वेल्थ स्टेटमेंट कब तक रिवाइज हो सकती है? From the due date of filing of return, जिससे आपने रिटर्न जमा करवाई उसकी ड्यू डेट से। हाँ मुझे पता था ये सवाल आने हैं, हर छोटा छोटा एक्सपेंस डालेंगे। कल मैं आपको बताऊंगा लोग दो नंबरी करते हैं, एक्सपेंसेस डालते नहीं, एक्सपेंसेस को बैलेंसिंग ले लेते हैं, तो एक्सपेंसेस का रिकॉर्ड रखना बड़ा मुश्किल होता है लोगों के लिए। तो बहुत छोड़ें आप बात। लॉ मेकर कह रहे हैं एक्सपेंसेस की डिटेल भी अपने पास रखा करो, बहरहाल ग्रॉसरी के बिल वगैरह संभाल के रखो, लॉ मेकर ये चाहता है, बा-, बाकी लोग क्या कर रहे हैं वो अलग बात है। अच्छा वेस्ट, अच्छा यार वेल्थ स्टेटमेंट बताएं कब तक, अ, रिवाइज हो सकती है? इधर देखें, इधर किसी को याद है कि मैंने एक दिन बताया था क्लास में कि 30 जून 12 के साल की रिटर्न कब जमा करवानी है? किसी एक को याद हो बता दे। 30 सितंबर 12, इससे आगे 5 साल गिने। तो जिस बंदे ने 30 जून 12 में कुछ कमाया है, रिटर्न कब जमा करवाएगा? रिटर्न के साथ क्या जमा करवाएगा? इस दिन क्या करेगा? रिटर्न फाइल करेगा प्लस वेल्थ स्टेटमेंट फाइल करेगा। इस दिन तक क्या जमा करवा सकता है? रिवाइज्ड वेल्थ रिटर्न रिवाइज कब कर सकते हैं? ये लॉ में नहीं लिखा हुआ। लोग कहते हैं लॉ में गलती है, लॉ में एरर है। रिटर्न रिवाइज कब तक कर सकते हैं ये नहीं लिखा हुआ। वेल्थ स्टेटमेंट कब तक रिवाइज कर सकते हैं? 5 साल तक। 5 साल कब से गिनना शुरू करने हैं? 30 जून क्या है मेरा, ये कौन सा साल है? 12। छोटी छोटी चीजें हैं, याद करनी है घर जाके तसल्ली से, याद इधर भी हो रही हैं। कितने अरसे के अंदर return revise, wealth statement revise कर सकते हैं? 5 साल। 5 साल कब से गिनना शुरू करेंगे? नोट कर लिए, वेल डन। ये ना, ये वाला पॉइंट है एक्सप्लेनेशन वाला, इटैलिक्स, इटैलिक्स वाला। अच्छा अगर पेपर में सवाल आया कंटेंट्स के वेल्थ स्टेटमेंट के, तो वो, वो फिर कौन सा पॉइंट लिख के आएंगे? वन, वन, वन वाला।
ओके, बताएं जी, wealth statement can not be revised. यार ये अजीब इंग्लिश ना लिखा करें, कैन बी रिवाइज्ड विद इन, अंग्रेजी आसान करें, ऐसे ये बोंगी सी अंग्रेजी लिखी होती है, बंदे को परेशान करती है। कैन नॉट करके इंग्लिश और औखी हो जाती है, इंग्लिश को आसान कर लें। बताएं ये पढ़ें, wealth statement can be revised within 5 years from the due date of filing of return. माशाल्लाह, ये ये बात होती है मर्दों वाली, एहतमामन। चलें यार ये पढ़ के फिर पास पेपर शुरू करें। ये ये भी वही है, foreign income and asset statement, foreign income है, वही वही वाली चीजें आपने बतानी है, लेकिन आप पाकिस्तान वाले मुल्क की बतानी है, बाहर वाले मुल्क की। तो आज तीन चीजें आपने याद करनी पड़ेंगी। एक साठ दिनों वाली बात, एक आपको बात याद करनी पड़ेगी वो वेल्थ स्टेटमेंट वाली चीजें, ये तो मेरे ख्याल से याद हो गई हैं। वेल्थ स्टेटमेंट में तीन सब सेक्शन थे, वन टू और थ्री। वन में था क्या क्या जमा करवाना है, टू में था हर इंडिविजुअल ने जमा करवाना है और हर एओपी के पार्टनर ने, और थ्री में था रिवाइज कब तक कर सकते हैं, इस किस्म की बात है। फॉरेन इनकम एसेट स्टेटमेंट ज़हन में ले आए, नवाज शरीफ, नवाज शरीफ ज़हन में, अल्ताफ हुसैन ज़हन में ले आए, जो भी आप पसंद करें, लेकिन अगर नवाज शरीफ रेजिडेंट है तब तो चले मरियम नवाज ज़हन में ले आए। Every resident individual having foreign income equal to or greater than दस हजार US dollar, every resident individual having foreign assets with a value equal to or greater than एक लाख यूएस डॉलर। भाई वो बातें अपनी जगह है कि आपने फॉरेन इनकम अगर वो जो बातें अपनी जगह है, रेजिडेंट ने पाकिस्तान और फॉरेन दोनों पे टैक्स जमा कराना है, वो बातें अपनी जगह है, ये टैक्स जमा कराने की बात नहीं हो रही, ये बस हुकूमत को डिटेल जमा कराने की बात हो रही है। तो जिस रेजिडेंट बंदे के मिसाल के तौर पर सर आसिफ का ये दावा है, मैं सर आसिफ का ये दावा है कि ग्यारह हजार डॉलर मेरे पास पड़े हुए हैं, बाहर के मुल्क में मैंने कमाए हैं, तो क्या वो फॉरेन इनकम जमा करवाएंगे? तो पढ़ लें सर आप दो तीन पॉइंट।
सारा ना सारा लेकिन बस सेल्स टैक्स जो अभी टर्म टेस्ट है, ये टर्म टेस्ट है, इसमें सिर्फ सेल्स टैक्स है।
Every resident individual having foreign income equal to or greater than दस हजार dollar, having foreign asset equal to or greater than एक lakh dollar, shall furnish a foreign income and asset statement. ये वेल्थ स्टेटमेंट नहीं है, ये क्या है? Foreign income and asset statement. आगे चलें जी। It shall be in the prescribed form, verified in the, it will give particulars. Particulars वही ऊपर वाले, क्या? Person's total foreign assets and compare करते हैं यार साथ साथ। इसका पॉइंट वन क्या था? एसेट्स एंड, इसका भी पॉइंट वन क्या है? Assets and liabilities on the last day of the year. यार एक बार याद रखिएगा, assets and liabilities as on होते हैं, आप तो अकाउंटिंग के स्टूडेंट हैं। Assets and liabilities for the year नहीं होते, assets and liabilities as on होते हैं। Foreign asset transferred, assets transferred as on नहीं होते, assets transferred by person to any other person during the year. Repeat हो रहा है point. Complete particulars of foreign income derived and expenditure incurred during the year. उधर इनकम डिराइव का लफ्ज नहीं था, उधर खाली एक्सपेंडिचर इनकर्ड का लफ्ज था मेरे ख्याल से। इसको अंडरलाइन कर लीजिए, जरा नया लफ्ज है, फॉरेन इनकम डिराइव्ड। उधर कौन सा लफ्ज है बोले? एक्सपेंडिचर इनकर्ड। आगे चलें जी।
And that expenditure wholly and necessarily for purpose of deriving said income. और साबित करो ये खर्चे उस इनकम के लिए हैं। तो कमिश्नर, uh, पॉइंट टू, अगर ये बंदा every resident individual shall furnish, अगर ना फर्निश करे तो क्या करें फिर? वन में क्या लिखा हुआ है? ही शैल फर्निश, ना करे तो, तो देख लेते हैं, the commissioner may by notice require to furnish. फिर कमिश्नर कह देगा यार दे दे तेरी मेहरबानी है। To furnish the foreign income and asset statement, who in the opinion of commissioner was required to furnish it. Who is required to furnish it? ये लोग दस हजार डॉलर से ज्यादा वाले, but he has failed to do so. तो बता दीजिए बुरे बच्चे को क्या सजा मिलेगी? कोई सजा नहीं, सादा सी सजा है। Commissioner will require him to file it, it will be furnished by the due date specified in the notice. तो पॉइंट टू की हेडिंग दे दें, अगर बंदा खुद जमा ना कराए तो कमिश्नर दे देगा। पहले वन की हेडिंग दें, खुद जमा करा दे, खुद जमा करा दे, मरियम बाजी खुद जमा करा दें, फॉरेन इनकम एसेट स्टेटमेंट मरियम बाजी खुद जमा करा दें। और टू में लिखें अगर, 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 अगर खुद ना जमा कराए तो कमिश्नर नोटिस दे देगा। चलो यार पेज थ्री जीरो सेवन, बस काफी हो गया। पेज थ्री जीरो सेवन, किस किसने रिटर्न जमा करानी है? ये पेपर में सवाल आता है। इंग्लिश में क्या सवाल आता है? Who is required to file a return of income. जहन में आ रही हैं चीजें? पास्ट पेपर के सवालों की रिवीजन हो रही है, ये समझ लें। पेपर में सवाल आता है when a return is considered as, यार ये बड़े इंपॉर्टेंट हमारे आखिरी चंद मिनट है। Who is, uh, when a return is considered as complete, ये पांच छह बातें पढ़ी थी, साइन वगैरह हो, एविडेंस ऑफ पेमेंट हो। इलेक्ट्रॉनिक फाइलिंग आज तक नहीं आई, ऊपर वाले दो सवाल आए हैं। इलेक्ट्रॉनिक फाइलिंग ये भी आ सकता है, ये कोई चार पांच दफा पेपर में आया है। Can commissioner demand a return for a period of less than twelve months, चार लोगों के याद हैं। अच्छा, ये सवाल पेपर में फोर और फाइव जो है वो आ जाता है अक्सर। इसमें ना बारह महीने वाली रिटर्न जमा करानी होती है, इसमें लेस देन ट्वेल्व मंथ नहीं है। ये ना, ये बारह महीने वाली रिटर्न है, ये लेस देन ट्वेल्व मंथ वाला ऊपर सिनेरियो कवर हुआ है। जो डॉक्टर, जो इंजीनियर बारह महीने वाली रिटर्न कई सालों से जमा, उसको तीस दिन दिए जाएंगे रिटर्न जमा कराने के लिए, कितने सालों की मांगी जा सकती है ये अलग बहस है, आपको पता है। ये तो बड़ा सिक्स, सिक्स तो बड़ा पेपर में फौरन पता चल जाएगा। रिवाइज रिटर्न जमा कराने की शराइत, रिवाइज रिटर्न जमा कराने की शराइत, और ये पता चल जाएगा कि रिवाइज रिटर्न पर कितना टैक्स जमा करवाना है। रिवाइज रिटर्न जमा कराएं तो साथ कितना टैक्स जमा करवाना है। ये जो सेल्स टैक्स से मिलता जुलता डब्बा था, बिजनेस बैंक अकाउंट अलग से सेक्शन आएगा। किन लोगों को इम्यूनिटी दी गई है, रिलैक्सेशन दी गई है रिटर्न जमा करवाने से। पास पेपर के सवालों पे ज्यादा फोकस करें जो मैं बोल रहा हूँ। इसके बाद किसने वेल्थ स्टेटमेंट जमा करवानी है, पॉइंट टू, किसने, इंग्लिश का फिक्रा मैंने ऊपर लिखा है जो पास पेपर में आता है, किसने वेल्थ स्टेटमेंट जमा करवानी है, वेल्थ स्टेटमेंट में क्या क्या होना चाहिए, what are the contents of, contents को अंडरलाइन करके पर्टिकुलर्स भी लिख लें, what are the particulars of wealth statement. अच्छा यार ये ना एक चीज आपको और बता दूं, अगर पेपर में सवाल है ना किस किसने वेल्थ स्टेटमेंट जमा करवानी है, तो ये तीन बातें लिख के आइएगा। Every resident individual, every partner of AOP, commissioner may by notice require any individual. ये भी तो पावर है ना। तो अगर पेपर में सवाल आ जाए किस किसने रिटर्न जमा करवानी है, तो ए बी सी, बताएं बताएं किस किसने जमा करवानी है। Every resident individual, every partner of an and every person to whom commissioner has requested. इन तीन लोगों ने क्या जमा करवानी है, वेल्थ स्टेटमेंट। अगला सवाल क्या आएगा बोले, रिवीजन, हाईलाइट ही नहीं कर रहे आप, रिवीजन किसकी रिवीजन, भोली भोली गलती हो, मासूमाना गलती हो तो इंशाल्लाह रिवीजन की इजाजत मिल जाएगी, कोई मसला नहीं। और पांच साल के अंदर अंदर रिवीजन हो सकती है, पांच साल from the due date of return, filing of return. एक सौ सोलह ए। अच्छा किसने जमा करानी है, देखिएगा मेरा सर्कल, किसने जमा करानी है, दस हजार डॉलर से ऊपर वाले ने क्या जमा करवाने हैं, डन, कंटेंट्स। तो ये पर्टिकुलर्स हो गए और ये पर्सन्स हो गए जिन्होंने जमा करवानी है। अलग अलग सवाल आ सकता है ना, किन लोगों ने जमा करवानी है, किन लोगों में आप ये भी डाल सकते हैं जो बंदा जमा ना कराए कमिश्नर उससे मांग ले, लेकिन असल ये है किन लोगों ने जमा करानी है जिनके दस हजार डॉलर से एंड और और है, और है, कोई एक चीज भी ज्यादा हो जाए, या और इन दोनों में फर्क क्या है, ये इनकम है और ये एसेट्स हैं। इनकम क्या है सर, आसिफ सैलरी कितनी लेनी है, एसेट क्या है, उनकी गाड़ी घर कितना है, ये फर्क होता है इनकम और एसेट्स में। ओके आ जाए वो चैप्टर पच्चीस में। ये मजे का सवाल है ना बच्चों वाला, बिल्कुल बच्चों वाला छोटा सा सवाल, एक एडजस्टमेंट नहीं है उस सवाल में, एक भी एडजस्टमेंट नहीं है उस सवाल में, एक, एक टके की एडजस्टमेंट नहीं है उस सवाल में। क्वेश्चन बाईस, क्वेश्चन बाईस, एक एडजस्टमेंट नहीं है इस सवाल में। All the figures are excluding sales tax and sales tax rate is 17%। ये एडजस्टमेंट है गलती से सवाल में, एक एडजस्टमेंट नहीं है सवाल में। ये उनका होमवर्क है, पेज 526 पे। हो भाईजान, चले मैं आपको नहीं बताता, इसमें जो मेन बात है मजे की वो नहीं बताता, वो इंशाल्लाह आप कल करके आए। तो ये बड़ा आसान सा न्यूमेरिकल है, it will take your five to ten minutes. चलें यार मेरा मशवरा है जरा in the light of provision of sales tax act made thereunder compute the amount of sales tax to each of the above person.
To each of the above person का मतलब क्या है? और भाई चार न्यूमेरिकल हैं यार, चार न्यूमेरिकलियां हैं और विदाउट एडजस्टमेंट्स। परचेजेज और सेल दी हुई है लोगों के पास, ऊपर देखें परचेजेज दी हुई है और नीचे तो चार न्यूमेरिकलियां हैं। डन। मेरे से शायद गलती ये हुई है कि मैंने चारों को सोल्यूशन में आमने सामने कर दिया। आप लोग आमने सामने ना कीजिएगा, खुद ही कंफ्यूज हो जाएंगे। एक बंदे का न्यूमेरिकल एक सफे पे, दूसरे का दूसरे पे, तीसरे का तीसरे पे। पेपर में कोई मसला नहीं, पेपर में एक सफे भी कर सकते हैं, कोई सवाल एक ही है। लेकिन मेरा मशवरा है रजिस्टर पे चार सफे अलग अलग, मिस्टर ए का सफा, मिस्टर बी का, मिस्टर सी का, फिर सोल्यूशन से इंशाल्लाह मैच कर लीजिएगा। डन हो गया। कितनी देर में हो जाएगा ये सवाल? टाइम सेट करके कीजिएगा, बहुत ज्यादा एक अपने टाइम रखा है, पच्चीस तीस मिनट का सवाल नहीं है, बिल्कुल बिल्कुल नहीं है। लेकिन, अ, जाहिर बात है शायद उसने इसलिए टाइम ज्यादा रखा है कि बच्चों ने चार सफों पे करना है, तो बार बार आउटपुट का लफ्ज, बार बार इनपुट का लफ्ज, बार बार वो सारे लफ्ज, इस वजह से शायद उसने टाइम ज्यादा रखा है। बीस पच्चीस मिनट में कर लीजिएगा इस सवाल को, और इसको मैं डिस्कस नहीं करूंगा, खुद ही जान मार के दाएं बाएं वाले से आपने जो है वो डिस्कस करना है। परचेज और सेल तो दी हुई है, और क्या दिया हुआ सवाल में। अच्छा चैप्टर चौबीस निकालें। और यार थ्योरी के सवाल तो कराने दे यार, हद हो गई यार, इन चीज़ों को साथ साथ खत्म करें आप, और कि, कितना फरवरी में डालें सारी चीज़ों को। मेरी कोशिश है तीन चार फरवरी तक आपको फारिग करूँ। अच्छा निकालें यार ये, ताकि एक महीना तो होना मेंटली बंदा था। आ, निकालें, अगर तीन फरवरी तक कोशिश करेंगे, तीन चार फरवरी तक फ्री हो जाएं, ताकि अगर न्यूमेरिकल्स की क्लास एक दो हमें आगे करनी पड़े वो हम कर लें किसी दिन एक बुला के, तो उसके अलावा हम फ्री हो जाएं। अच्छा ये निकालें क्वेश्चन सिक्सटी सिक्स, सिक्सटी सेवन यार, सिक्सटी सेवन का टू, सिक्सटी सेवन का टू और थ्री कर दें, कर दें, कर दें। सिक्सटी पहले थ्री कर लें आसान। Concept of provisional and final adjustment in relation to apportionment of input, concept of provisional and final. भाई ये सवाल करें साथ साथ सेल्स टैक्स के जो आना एक एक दे रहा हूँ। कितने लोग कर रहे हैं? आप भी तो कितने लोगों ने कल किया था? हाथ का करके बताएं। ठीक है, ये अगला वाला बात कराइएगा, ये मत छोड़ें, आखिरी दिनों में टाइम नहीं लें, आखिरी दिनों में थ्योरी याद करेंगे, न्यूमेरिकल कर रहे होंगे। Concept of provisional and final adjustment. और थ्योरी देख के ऐसे परेशान ना हो जाए करें, आप जैसे लोगों ने पिछली दफा पेपर दिया और पास हुए हैं, कोई, कोई खलाई मखलूक तो नहीं आई थी आसमान से, उनके लिए भी यही सिलेबस था, उनके लिए भी यही किताबें थी, अल्लाह का शुक्र है पास भी होके आए हैं और आराम से सिक्सटी सेवेंटी परसेंट रिजल्ट क्लास का आ जाता है। तो आप चाहें माशाल्लाह एटी नाइन्टी परसेंट आपकी क्लास का हंड्रेड परसेंट आ जाए। तो इसलिए, अ, चीज़ों को हवा ना बनाएं अपने ऊपर। कॉन्सेप्ट ऑफ प्रोविजनल एंड लगे रहें, बस ये है, लगे रहे। Concept of provisional and final adjustment बोलें, खोलें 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 जल्दी, सफा बताएं। सबसे आखिरी, एक्सेलेंट, बिल्कुल भाई ने सही बताया, सबसे आखिरी पेज है, कौन सा है? Four thirty, four double seven, four double seven पे सबसे आखिरी लाइन है, एक से डेढ़ लाइन है या दो लाइन है मैक्सिमम। मिल गया concept of provisional and final adjustment, मिल गया आखिरी लाइन। ओके आगे चलें जी, इधर आए। How and under what circumstances Inland Revenue may recover the sales tax from a person without issuing notice. भाई पूरी किताब में, ये अनलकीली ना मेरे पास सफा नहीं है ये वाला, पूरी किताब में सिर्फ एक ही सेक्शन ऐसा है जहां पे लिखा हुआ है नोटिस दिए बगैर टैक्स मांगा जा सकता है। वो सेक्शन कौन सा है वो मैं सबसे आसान वाली जगह से पकड़ूंगा, चैप्टर बाईस का पहला सफा।
पहला सफा भी नहीं, चैप्टर 22 इस नाम से कुछ आ रहा होगा आपके सामने। चैप्टर 22 के पहले सफा जहाँ पे डबल टू लिखा हुआ है ना, बड़ा बड़ा करके, इधर आके मुझे ढूंढ के बताएं सीरियल नंबर, सीरियल नंबर 15, सीरियल नंबर 16, और फिर उसकी हेडिंग पढ़ें, short paid amount recoverable without. तो सेक्शन की हेडिंग्स मैंने इकट्ठी करके एक जगह पे लिख दी हुई हैं। तो short paid amount recoverable without notice, इसको चलें छोड़ें, किताब में आए, इलेवन ए खोलें, इलेवन ए बताएं जी क्या लिखा हुआ है इलेवन ए में? क्या शॉर्ट पेड अमाउंट रिकवर की जा सकती है without notice by stopping removal of goods? तो भाई ये एक ही जगह है पूरे लॉ में जहां लिखा हुआ है short paid amount recoverable without. How, how and under what circumstances, how by stopping removal, how by attachment of accounts, and under what circumstance. Circumstance, uh, ये है कि बंदे ने रिटर्न से में लिखा हुए से भी कम टैक्स जमा कराया, ये गलती उसने की थी। How and under what circumstance. Class खत्म हुई।